ये वीडियो है क्लास एट्थ के लिए। आज इस वीडियो में हम ओजीमैंडियस की पोयम को रीड करेंगे और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन भी करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये पोयम स्टार्ट होती है और पोयम की फर्स्ट लाइन जो है वो है I meet a traveller from an antique land. यहाँ जो पोइट है वो कह रहे हैं कि मैं एक यात्री से मिला जो कि किसी पुराने देश से था, कोई प्राचीन देश से था। Who said two vast and trunkless leg of stone stand in desert. उसने मुझसे कहा कि दो बड़े बड़े बिना धड़ के लेग्स जो कि पत्थर के बने हुए थे रेगिस्तान में खड़े हुए हैं। नियर देम ऑन सैंड, उन्हीं के पास रेत में, हाफ सकन यानी आधा धसा हुआ, आ सेट्रेड वाइसेस लाइस, एक टूटा फूटा चेहरा पड़ा हुआ है। हुस फ्रोन, जिसके भाव को देखकर, एंड रिंकल लिप्स, चेहरे पे जो झुर्रियां हैं या उसके चेहरे पर जो झुर्रियां बनी हुई हैं उन्हें देखा गया है। And sneer of cold command, जिसको देखकर ऐसे लगता है कि जैसे वो एक घमंडी है और कुछ कमांड देने वाला है। Tell that its sculpture well those passionate read, जिसको देखकर पता चलता है जो इसका स्कल्पचर है, जो मूर्तिकार है, उन्होंने इस राजा को जिसके ये मूर्ति बनाई है उसके फेस को अच्छे से रीड किया होगा। विच येट सर्वाइव, जो अभी तक बचा हुआ है। Stamp on this lifeless thing, जिसने इतने अच्छे से उसकी लाइफ को इस मूर्ति में उतारा है। The hand that mock them, जिस हाथों ने इसने बनाया है। And the heart that fade, जिसने इन्हें बनाया है वो जा चुका है। एंड नेक्स्ट है इसमें, and on the pedestal this words appear, और उसी मूर्ति के नीचे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं और वो वर्ड्स क्या हैं? माय नेम इज ओजीमैंडियस, मेरा नाम ओजीमैंडियस है और मैं राजाओं का राजा हूँ, king of kings. Look on my works, मेरे काम को देखो। येट माइट एंड डिस्पेयर, चाहे छोटा हो या बड़ा, मेरे काम को देखो। नथिंग बिसाइड्स रिमेन, अब कुछ नहीं बचा हुआ है। Round the decay of colossal wreck, बस सब कुछ खत्म हो गया है सिर्फ उस टूटी फूटी मूर्ति के अलावा। बाउंडलेस एंड बेयर, सब कुछ खत्म है। ठीक है, और लास्ट लाइन है इसमें, the lone and level stand stretch far away. अब इस पूरे रेगिस्तान में सिर्फ वो अकेली ही मूर्ति है, जो टूटी फूटी मूर्ति ही है जो अकेली खड़ी हुई है दूर रेगिस्तान में। ठीक है, तो ये पोयम यहाँ पे लिखी है percy bysshe shelly ने।
ठीक है, तो इसमें इस पोएम में यही बताया गया है कि समय के साथ और नेचर के साथ जो है हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, चाहे वो कुछ भी हो, बस ख़त्म क्या नहीं होता उसके कारनामे। ठीक है, नेचर के साथ ही ये मूर्ति भी ख़त्म हो चुकी है और समय के साथ ही। तो ये चैप्टर, ये पोएम इतनी ही थी, मैंने इसको कंप्लीट भी कर दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, और इसके क्वेश्चन आंसर भी आपको चाहिए तो उसके क्वेश्चन आंसर भी मैं इस चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। वहाँ से आप इसके चैनल पे, इस चैनल में से क्वेश्चन आंसर को भी कर सकते हैं और एक्सरसाइज को भी, जिसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहाँ से आप कर सकते हैं। And thank you for watching.